Hello friend, welcome to your channel Gyan for exam. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे बिहार एक परिचय से वस्तुनिष्ठ प्रश्न। जैसा कि हमारी सीरीज चल रही है बिहार ऑब्जेक्टिव का, जिनमें आज ये हिस्ट्री से हिस्ट्री से ये पार्ट दूसरा है। इससे पहले के एक और वीडियो अपलोड किए गए हैं जहां पर बिहार के प्रा, प्राथमिक इतिहास की बात की गई है। उससे संबंधित जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न थे वो हमने कल के वीडियो में किया था। ये सभी प्रश्न और सभी वीडियोज आपको 66th BPSC साथ ही बिहार के अन्य सभी एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है। जो लोग कल के वीडियो को नहीं देखे हैं वो उसे ज़रूर देखेंगे। साथ ही बिहार का भूगोल बिहार का भूगोल का वीडियो भी अपलोड किया गया है। आप लोग प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहाँ पर bihar_Special gk GS में आपको सभी वीडियोज मिल जाएंगे। पार्ट बाय पार्ट वहाँ पे वन टू करके लिखा हुआ है, आप वहाँ से उसे ज़रूर देख लेंगे। जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे आपको समय समय पे नोटिफिकेशन मिलता रहे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, कमेंट और लाइक ज़रूर करेंगे। चलिए हम लोग बात करेंगे आज का एक और नए चैप्टर के साथ, महाजनपद काल। हम लोग इससे पहले के वीडियो में मध्यकालीन बिहार के बारे में कुछ प्रश्न जो थे उसे कंप्लीट किया था। आज ये चौथा चैप्टर है। इससे पहले के वीडियो में हमने तीन चैप्टर को एक साथ कंप्लीट किया था और एक साथ जाना था। आज ये चौथा चैप्टर होगा जिसमें महत्वपूर्ण चैप्टर है महाजनपद। पूरे भारत में कुल 16 महाजनपद हुए थे, उनमें से जो प्रमुख महाजनपद हुए बिहार के, उनके बारे में जानेंगे। बात करेंगे महाजनपद काल से पहला प्रश्न। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत में 16 महाजनपदों का उदय हुआ। इनमें से कितने महाजनपद वर्तमान बिहार के क्षेत्रों में स्थित थी? 16 महाजनपद जिसका वर्णन हमें बौद्ध धर्म के अंगुत्तर निकाय से जानने को मिलती है, उनमें से जो वर्तमान बिहार है उसमें जो कुल प्रमुख महाजनपद हुए वह थे तीन। अगला प्रश्न दो नंबर, निम्न में से कौन सा महाजनपद वर्तमान बिहार के क्षेत्र में स्थित नहीं था? वर्तमान बिहार यानी कि अंग, बज्जी, वत्स और मगध, इनमें जो शामिल नहीं था बिहार में वह था वत्स।
अगला प्रश्न तीन नंबर, बिहार के किन क्षेत्रों में अंग महाजनपद स्थित था? अंग महाजनपद जिन्हें आज हम लोग जानते हैं अंगिका प्रदेश के नाम से या अंग प्रदेश के नाम से, इसके नाम पर ही अंगिका एक भाषा बनी है जो है भागलपुर और मुंगेर। भागलपुर और मुंगेर क्षेत्र को अंग महाजनपद का अंग माना जाता है और यहाँ की प्रमुख भाषा में शामिल है अंगिका। अगला प्रश्न चार नंबर, अंग महाजनपद की राजधानी थी। अंग महाजनपद की जो प्रमुख राजधानी थी वह थी चंपा। बुद्ध के समय एक समय तक चंपा की गणना भारत के छह महानगरियों में से एक किया जाता था। अगला प्रश्न पाँच नंबर, बिहार के पटना तथा गया का जिला किस महाजनपद में सम्मिलित था? बिहार का जो पटना है और गया जिला वह मुख्य रूप से मगध महाजनपद में शामिल था। मगध महाजनपद की जो राजधानी थी वह थी राजगीर या गिरिव्रज। अगला प्रश्न छह नंबर, मगध महाजनपद की राजधानी थी। जैसे कि अभी बताया गिरिव्रज या राजगीर जो कि मगध महाजनपद की राजधानी हुआ करती थी। अगला प्रश्न सात नंबर, मगध तथा अंग महाजनपद को कौन सी नदी पृथक करती थी? जो मगध जनपद थी जिसकी राजधानी राजगीर और अंग जिसकी राजधानी चंपा, ये दोनों को अलग करने वाली प्रमुख नदी थी वह थी चंपा नदी। अगला प्रश्न आठ नंबर, बिहार में स्थित कौन सा महाजनपद आठ राज्यों का एक संघ था? जो बिहार का जो एक महाजनपद था उसमें आठ राज्य शामिल थे और वह प्रमुख महाजनपद था, संघ था बज्जी। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है नौ नंबर, बज्जी संघ में कौन सा राज्य सम्मिलित नहीं थी? लिच्छवी, ज्ञात्रक, विदेह या चेदी। जो बज्जी संघ में सम्मिलित राज्य नहीं थे उनमें चेदी शामिल नहीं था। शेष लिच्छवी, ज्ञात्रिक, विदेह कुल मिलाकर बज्जी संघ में आठ राज्य शामिल हुआ करते थे। अगला प्रश्न है दस नंबर, बज्जी संघ की राजधानी थी। बज्जी संघ की राजधानी वैशाली हुआ करती थी जो कि लिच्छवी की राजधानी वैशाली थी। अगला प्रश्न ग्यारह नंबर, बिहार के भागों में स्थित कौन सा महाजनपद में गणतंत्र था? कौन सा महाजनपद में गणतंत्र जो कि वह था बज्जी गणतंत्र, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न बारह नंबर, ईस्वी पूर्व छठी सदी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? यह था वैशाली। विश्व की प्रथम गणतंत्र जो था वह था लिच्छवी की राजधानी वैशाली में। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए।
अगला प्रश्न तेरह नंबर, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? मगध महाजनपद की जो पहली राजधानी थी वह थी राजगीर, वर्तमान का राजगीर, तत्कालीन गिरिव्रज या राजगिरी। राजगीर जो है वह नालंदा जिला में आती है। अगला प्रश्न चौदह नंबर, प्राचीन भारत के सोलह महाजनपदों में एक था। सोलह महाजनपद चंपा, नालंदा, वैशाली और अंग, इनमें जो सोलह महाजनपद में एक था वह था अंग महाजनपद। अगला प्रश्न पंद्रह नंबर, महाजनपद युग में पावापुरी किसकी राजधानी थी? पावापुरी जो राजधानी थी वह थी मल्ल गणराज्य की। यहीं पर भगवान महावीर को निर्वाण की प्राप्ति हुई थी। आगे जानेंगे फ्रेंड्स, इस प्रकार से जो महाजनपद काल से कुछ प्रमुख प्रश्न थे उसे जाने हैं। साथ ही अब आगे जानेंगे इसी वीडियो में हम लोग जैन धर्म, जैन धर्म से संबंधित जो बिहार से बनने वाले प्रमुख प्रश्न हैं उसके बारे में जानेंगे। बात करेंगे जैन धर्म के पहले प्रश्न की। जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक और चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थकर महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? महावीर स्वामी का जन्म कुंड ग्राम में हुआ था और इनके बचपन का नाम वर्धमान था। अगला प्रश्न दो नंबर, महावीर के जन्मस्थल कुंडग्राम बिहार के किस जिले में है? कुंडग्राम जो है बिहार के वैशाली जिले में स्थित है और इनका जन्म माना जाता है 540 ईस्वी पूर्व। अगला प्रश्न तीन नंबर, महावीर स्वामी के पिता सिद्धार्थ का संबंध था सारनाथ से, विदेह से, वज्जी संघ से या कपिल वस्तु से। महावीर स्वामी के जो पिता हुआ करते थे सिद्धार्थ, वह थे वज्जी संघ से। सिद्धार्थ वज्जी संघ के गणराज कुंडग्राम के ज्ञात सात्विक क्षत्रियों के प्रमुख हुआ करते थे। अगला प्रश्न चार नंबर, महावीर स्वामी की माता त्रिशला, जिन्हें विदेह दत्ता के नाम से जाना जाता था, त्रिशला कहाँ की राजकुमारी थी? लिच्छवी की, सारनाथ की, विदेह की या अंग की? जो त्रिशला थी उनकी माता वह थी लिच्छवी गणराज की। त्रिशला लिच्छवी गणराज चेटक की बहन हुआ करती थी। अगला प्रश्न पांच नंबर, महावीर स्वामी ने अपना अंतिम उपदेश दिया था। महावीर स्वामी ने अपना अंतिम उपदेश बिहार के नालंदा जिला में स्थित पावापुरी में दिया था। पावापुरी में ही इनके नाम पर जल मंदिर स्थित है।
अगला प्रश्न छह नंबर, महावीर की मृत्यु या निर्वाण हुई थी वैशाली में, पावापुरी में, विदेह में या राजगीर में? महावीर स्वामी की मृत्यु बिहार के नालंदा जिला के प्रमुख स्थल पावापुरी में हुई थी। अगला प्रश्न सात नंबर, प्रथम जैन संगीति का आयोजन हुआ था। प्रथम जैन संगीति सर्वप्रथम की गई थी पाटलिपुत्र में। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न आठ नंबर, प्रथम जैन संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, अजातशत्रु, अशोक या कनिष्क? सही आंसर है option number A Chandragupta Maurya और इसके अध्यक्ष थे स्थूलभद्र। स्थूलभद्र प्रथम जैन संगीति का अध्यक्ष हुआ करते थे। अगला प्रश्न है नौ नंबर, प्रथम जैन संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? सही आंसर है स्थूलभद्र, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न दस नंबर, प्रथम जैन संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ था जिसमें कार्य हुए। प्रथम बौद्ध संगीति जैन संगीति जो हुई थी पाटलिपुत्र में, उसमें कुछ प्रमुख कार्य हुए थे जिनमें शामिल है जैन धर्म ग्रंथों को अंतिम रूप से संकलित कर लिपिबद्ध कर दिया गया और जैन धर्म के महत्वपूर्ण बारह अंगों का प्रणयन किया गया एवं जैन धर्म के दो भाग श्वेतांबर एवं दिग, दिगंबर में विभाजन हुआ। ये दोनों कथन सही है, ऑप्शन नंबर बी। आगे ग्यारह नंबर, जैन धर्म के बारहवें तीर्थकर वसुपूज्य की जन्मस्थली थी। जो जैन धर्म के बारहवें तीर्थकर हुए वसुपूज्य, उनकी जन्मस्थली थी चंपा, अंग की राजधानी चंपा में। फ्रेंड्स, इस प्रकार हमने जैन धर्म से संबंधित सभी प्रमुख प्रश्नों को जाना। साथ ही इसी वीडियो में हम लोग जान लेते हैं बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म से भी कुछ प्रमुख प्रश्न हैं, उसे जानेंगे एक साथ ही। बात करेंगे बौद्ध धर्म से पहला प्रश्न, बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध ने गृह त्याग के उपरांत सर्वप्रथम गए थे। गृह त्याग यानी घर छोड़ने के बाद वह सर्वप्रथम कहाँ गए थे? वैशाली के समीप अलार कलाम के आश्रम में। सही आंसर है option number B, Alara Kalama जो हुए उनके प्रथम गुरु हुए। साथ ही गृह त्याग को, गौतम बुद्ध के गृह त्याग को प्रतीक माना जाता है घोड़ा।
अगला प्रश्न दो नंबर, गौतम बुद्ध को कहाँ कौंडिन्य और पांच ब्राह्मण मिले थे? कौंडिन्य और पांच ब्राह्मण जो मिले थे वह थे बोधगया, जिसे तत्कालीन उरुवेला के नाम से जाना जाता था। बोधगया में ही गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। अगला प्रश्न तीन नंबर, गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था बोधगया में, रिजवीग्राम में, कुशीनारा में या सारनाथ में? ज्ञान की प्राप्ति हुई थी बिहार के गया जिले में स्थित बोधगया में, जो कि निरंजना नदी वर्तमान जाना जाता है फल्गु नदी के नाम से, वहीं पर हुई थी। जबकि गौतम बुद्ध ने अपनी पहले उपदेश वाराणसी के सारनाथ में दिया था। अगला प्रश्न चार नंबर, गौतम बुद्ध को किस नदी के किनारे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? गंगा, निरंजना, गंडक या सोन? ये निरंजना नदी के किनारे हुई थी और एक पीपल वृक्ष के नीचे, जिसे वर्तमान में निरंजना नदी को फल्गु नदी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न पाँच नंबर, राजगृह में आयोजित प्रथम बौद्ध संगीति में कौन से कार्य हुए? कथन वाइज देखें तो बौद्ध धर्म दो भागों यानी स्थावीर और महासंघिक के रूप में विभाजित हुआ। बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन सुत्त और विनय पिटक में हुआ। बौद्ध धर्म दो भाग यानी हीनयान और महायान संप्रदाय में बटा, उपयुक्त में से कोई नहीं। बात करें इसके सही आंसर की, प्रथम बौद्ध संगीति में कार्य की तो वह था शिक्षाओं का संकलन सुत्त पिटक और विनय पिटक में किए गए। बुद्ध धर्म में कुल तीन पिटक हुए, सुत्त पिटक, विनय पिटक और धम्म पिटक, जिनमें दो पिटकों का संकलन किया गया प्रथम बौद्ध संगीति में। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में राजगीर में किया गया था। अगला प्रश्न छह नंबर, द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन वैशाली में हुआ, इनमें किए गए कार्य क्या थे? दूसरे बौद्ध संगीति जो वैशाली में हुई वह था, उसमें द्वितीय बौद्ध संगीति जो तीन सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था, वहीं पर बौद्ध धर्म दो भाग स्थावीर और महासंघिक के रूप में विभाजित हुए और यह दूसरा बौद्ध संगीति हुआ था वैशाली में। अगला प्रश्न सात नंबर, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में हुआ, इसमें किए गए कार्य क्या थे? तीसरे बौद्ध संगीति में जो किया गया था वह प्रमुख था कठोर नियम बनाए गए और अभिधम्म पिटक का संकलन हुआ। अभिधम्म पिटक का संकलन तीसरे बौद्ध संगीति का आयोजन जो पाटलिपुत्रा में किया गया था वहां पर दो सौ इक्यावन ईस्वी पूर्व में की गई, जबकि सुत्त पिटक और विनय पिटक को हमने जाना पहली बौद्ध संगीति में की गई थी।
अगला प्रश्न आठ नंबर, निम्नांकित में से किस नगर से महात्मा बुद्ध का घनिष्ठ संबंध रहा है? बोधगया, राजगीर, वैशाली या उपयुक्त सभी। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। बोधगया, राजगीर और वैशाली सभी से। अगला प्रश्न है नौ नंबर, महात्मा बुद्ध ने पाटलिपुत्र के विनाश के कारणों को भविष्यवाणी की थी, उनमें सम्मिलित थी बाढ़, अग्नि, आंतरिक कलह, उपयुक्त सभी। जो महात्मा बुद्ध ने पाटलिपुत्र के विनाश के कारण का बात किए उनमें बाढ़, अग्नि और आंतरिक कलह सभी शामिल थे। अगला प्रश्न दस नंबर, बोध गया में महाबोधि मंदिर बनाया गया, जहां महाबोधि मंदिर जो बनाया गया था वह गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। और इसी महाबोधि मंदिर और बोध गया जो निरंजना नदी के किनारे स्थित है और वर्तमान गया जिले के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न ग्यारह नंबर, प्रसिद्ध बौद्ध सारिपुत्र का जन्म हुआ था। सारिपुत्र जो थे एक प्रसिद्ध बौद्ध थे, उनका जन्म नालंदा में हुआ था। सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, इस प्रकार से हमने जाना साथ ही एक ही वीडियो में महाजनपद, जैन धर्म और बौद्ध धर्म। एक वीडियो में हमने तीन चैप्टर कंप्लीट किया है। कुल मिलाकर के लगभग आपको 50 प्लस प्रश्न मिले हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, अपने फ्रेंड्स तक शेयर ज़रूर करेंगे। इसी के साथ जय हिंद, धन्यवाद।